तो बच्चों हमारा अगला टॉपिक है kp and kc, और सबसे पहले हम देखेंगे relation between KP and KC। तो question number 1, derive relation between KP and KC। देखो small a capital A, small b capital B, small c capital C and small d capital D, ये यहाँ पर रिएक्टेंट है और ये है यहाँ पर प्रोडक्ट। Kc का एक्सप्रेशन हम पहले ही डेराइव कर चुके हैं। Kc होता है C की कॉन्सेंट्रेशन की पावर C और D की कॉन्सेंट्रेशन की पावर स्मॉल d, A की power small a and B की पावर स्मॉल b। मतलब प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन और रिएक्टेंट की concentration raise to the power their mole coefficient, इसको हम कहते हैं Kc, equilibrium constant. अब आपने PV equal to nRT पढ़ा है। देखो PV equal to nRT, तो P क्या हो जाएगा N by VRT, या प्रेशर को हम क्या बोल देंगे CRT। तो यहां पर जो कॉन्सेंट्रेशन है हो जाएगा P upon RT। अब जैसे कॉन्सेंट्रेशन ऑफ A हो जाएगा PA upon RT, वैसे ही कॉन्सेंट्रेशन ऑफ B हो जाएगा PB upon RT, concentration C हो जाएगा PC upon RT, और कॉन्सेंट्रेशन ऑफ D क्या हो जाएगा PD upon RT। कैसे निकाला? देखो N होता है मोल, V होता है वॉल्यूम, तो मोल पर लीटर क्या होता है कॉन्सेंट्रेशन, तो ये कॉन्सेंट्रेशन लिख दिया हमने। अब जैसे कॉन्सेंट्रेशन ऑफ C लोगे तो यहां आ जाएगा PC, तो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ C क्या हो जाएगा PC upon RT। अब कॉन्सेंट्रेशन ऑफ C हमने यहां लिख दिया PC upon RT, concentration of A हो जाएगा PA upon RT, concentration of B PB upon RT, concentration of D is PD upon RT। तो ये चार इक्वेशन आ गई, ठीक है। अब इन चारों की ABCD की कॉन्सेंट्रेशन हमें यहां पुट करनी है। तो यहां पर KC, C की पावर C, D की पावर D, A की power small a and B की पावर स्मॉल b। तो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ C, देखो इसके पहले अपन ने क्या निकाला, concentration of C PC upon RT, वैसे ही कॉन्सेंट्रेशन क्या हो जाएगा PA upon RT। PA क्या है, प्रेशर है, और A B C D A जो बिग ब्रैकेट में लिखी है कॉन्सेंट्रेशन है, R universal gas constant है, T temperature है। अब यहां पर PC upon RT की power small c, PD upon RT की power small d, PA upon RT की power small a and PB upon RT की पावर स्मॉल b, और इसको हम क्या बोलेंगे KC, ठीक है। अब KC PC की पावर C, फिर PD की पावर D, ये जितनी भी प्रेशर वाली टर्म है इनको निकाल के मैं बाहर रख रहा हूं। अब जैसे ये PA की पावर A, PA की power small a and PB की पावर स्मॉल b। अब देखो यहां पर RT की पावर C, 1 upon RT की पावर C, 1 upon RT की पावर D, तो ये RT की पावर क्या हो जाएगा, C plus D, ठीक है। और ये जो नीचे RT है ये ऊपर जाएगा तो RT की पावर A plus B। अब A plus B क्या है, रिएक्टेंट के मोल, NR लिख लो। C plus D क्या है, प्रोडक्ट के मोल, तो लिख लो NP। और इस पूरे को हम बोल देते हैं KP। तो KC is equal to KP RT की पावर NR और RT की पावर NP। तो अब KP is equal to KC RT की पावर NP, ये यहां मल्टीप्लाई हो जाएगा और RT की पावर NR नीचे आ जाएगा, ठीक है। अब देखो ये RT की पावर NR अगर ये ऊपर जाएगी तो माइनस में हो जाएगा, तो KC RT की power NP minus NR is equal to KP। और moles of product minus moles of reactant क्या आएगा, चेंज इन गैसियस मोल्स। तो KC RT की power delta NG is equal to KP। तो KP is equal to KC RT की पावर डेल्टा NG। और डेल्टा NG क्या है, चेंज इन गैसियस मोल्स। तो गैसियस मोल्स में जो बदलाव आया वो डेल्टा NG है, ठीक है। तो ये आपको डेरिवेशन याद रखना, Kp is equal to Kc RT की power delta NG, where delta NG is change in gaseous moles, that is moles of product minus moles of reactant delta NG. Write the expression of Kp for the following reaction. अब Kp, देखो P कहीं ना कहीं प्रेशर से रिलेटेड है और प्रेशर होता है गैस का, तो यहां पर जो चीज सॉलिड है वो हटा दो, इसका प्रेशर नहीं होगा, इसका प्रेशर नहीं होगा, तो Kp क्या हो जाएगा, NO2 का जो प्रेशर है, प्रेशर ऑफ NO2 की पावर 4 और प्रेशर ऑफ O2 की पावर 1, ये Kp आ जाएगा। प्रेशर ऑफ NO2 की पावर 4 और प्रेशर ऑफ O2 की पावर 1। तो ये Kp का एक्सप्रेशन होगा इस पर्टिकुलर रिएक्शन के लिए। प्रेशर गैस का होता है तो सॉलिड और लिक्विड को हटा देना, गैस का ही लेंगे हम Kp में।
The relation between Kp and Kc for the following is, देखो इस रिएक्शन के लिए Kp और Kc के बीच Relation निकालना है। ये सभी गैसियस हैं। अब हमने एक्सप्रेशन निकाला है, क्या निकाला है? Kp is equal to Kc RT की पावर डेल्टा NG, RT की पावर डेल्टा NG। अब ये जो डेल्टा NG है, डेल्टा NG होता है change in gaseous moles, change in gaseous moles, delta NG। अब चेंज इन गैसियस मोल्स होगा moles of product minus moles of reactant. तो मोल्स ऑफ प्रोडक्ट कितने हो गए? 2। Moles of reactant, gaseous moles of reactant 1 + 1 2। तो ये क्या हो जाएगा? ये डेल्टा NG हो जाएगा 0। और इस डेल्टा NG को मैं यहां 0 पुट कर दूंगा। RT की पावर 0, किसी की भी पावर 0 मतलब 1। तो इस केस में ये RT की पावर 0 आ जाएगी, तो ये 1 हो जाएगा, तो Kp Kc के बराबर हो जाएगा इस रिएक्शन के लिए। The ratio of Kp and Kc for the following reaction at 25 degree centigrade. Put कर देते हैं, पहले फॉर्मूला लिखते हैं, Kp is equal to Kc RT की power delta NG। Delta NG निकालते हैं, देखो सभी गैस हैं तो मोल्स ऑफ प्रोडक्ट 2 हो गए, moles of reactant 2 + 1 3 हो गया, तो डेल्टा NG क्या हो जाएगा? Moles of product minus moles of reactant, ये हो गया -1। ठीक है, तो यहां पर Kp और Kc का रेशियो पूछा है, तो Kp upon Kc आ जाएगा RT की पावर डेल्टा NG। अब डेल्टा NG क्या आ गया? -1, तो ये हो जाएगा RT की पावर -1। तो Kp और Kc का रेशियो हो जाएगा RT की पावर -1। आप चाहे तो यहाँ पर R और T की वैल्यू पुट कर सकते हो। यहाँ टेम्परेचर आपको केल्विन में लेना है। अब जैसे 25 डिग्री दिया है तो केल्विन में क्या हो जाएगा? 25 + 273, ये केल्विन में आ जाएगा, और R की वैल्यू 0.082 आ जाएगी, और कहीं ना कहीं इसकी पावर होगी -1, मतलब ये पूरी टर्म 1 अपॉन में जाएगी। ठीक है, वैसे RT की पावर -1 भी लिख सकते हैं। For the following reaction in gaseous phase the ratio of Kp and Kc, देखो ऑप्शन RT की फॉर्म में दी है, तो Kp is equal to Kc RT की पावर डेल्टा NG, मतलब moles of product minus moles of reactant. यहां पर ये भी गैस है, ये भी गैस है, ये भी गैस है, तो प्रोडक्ट के मोल्स कितने हो गए? 1। रिएक्टेंट के मोल्स कितने हो जाएंगे? 1 + half that is equal to 1.5। तो प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट, तो 1 माइनस 1.5 ये हो जाएगा 0.5, मतलब पावर हाफ हो जाएगी। तो Kp Kc को नीचे ले जाओ, Kp upon Kc RT की पावर माइनस हाफ, तो RT की पावर माइनस हाफ, बी option बिल्कुल करेक्ट है। अच्छा, इसको वो ऐसा भी दे सकता था जैसे RT की पावर माइनस हाफ ना, तो मैं इसको लिख सकता हूँ 1 अपॉन RT की पावर हाफ, या फिर हम इसको ऐसा लिख सकते थे 1 अपॉन रूट RT। अगर ऐसा कोई ऑप्शन दिया होता तो वो भी सही होता। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये एक रिएक्शन दी है और इसका kp दिया है, and find the equilibrium pressure of mixture. इस रिएक्शन को मैं फिर से लिख रहा हूं, NH4HS gives ammonia plus H2S। देखो प्रेशर हमेशा गैस का होगा, सॉलिड का नहीं होगा, तो ये रहा सॉलिड, इसका कोई प्रेशर नहीं है, प्रेशर इसका है, ये गैस है और ये गैस है। अब kp की हम बात करें तो kp हो जाएगा pressure of NH3 into pressure of H2S। तो kp क्या हो जाएगा 64, तो यहां पर ये 64 है। अब देखो अगर इसका 1 मोल डिसोसिएट होगा तो इसका 1 और 1 ही बनेगा, और अगर इसका 0.5 मोल डिसोसिएट होगा तो इसका 0.5 0.5 बनेगा। अगर इसका प्रेशर P होगा तो इसका भी P होगा। तो अब इसको हम एक ही मान लें, दोनों के प्रेशर बराबर हैं, तो हम इसको लिख देते हैं P square, क्योंकि दोनों के प्रेशर अब बराबर ही होंगे। ठीक है, अब P square, तो अब इसको यहां ले जाके रूट कर दो तो P आ जाएगा 8 atm। तो इंडिविजुअल अमोनिया का प्रेशर हो जाएगा 8 atm, H2S का हो जाएगा 8 atm। अब उसने बोला इक्विलिब्रियम प्रेशर ऑफ मिक्सचर। अब देखो ये सॉलिड का तो प्रेशर होता नहीं। अब इक्विलिब्रियम प्रेशर की हम बात करें तो इसका 8 atm हो गया, इसका 8 atm होगा, तो 8 प्लस 8 कितना हो जाएगा 16 atm। तो यहां पर करेक्ट ऑप्शन होगा B। In which of the following reaction the value of Kp will be equal to Kc? आपको क्या फॉर्मूला लगाना है, Kp is equal to Kc RT की पावर डेल्टा NG, और जिस रिएक्शन में डेल्टा NG 0 होगा वहां RT की पावर 1 हो जाएगी और उस केस में Kp Kc के बराबर होगा। तो कमेंट सेक्शन में बताइए कि इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है।